जैसा कि आपने देखा ही हमारी स्क्रीन पर कि आखिरकार किस तरह से भरे सदन में संसद के विशेष सत्र के चौथे दिन Lok Sabha में जहां एक तरफ chandrayan 3 की सफलता पर चर्चा हो ही रही थी और इस दौरान तेजी से हंगामा मच जाता है। ये हंगामा मचता है, ये बवाल होता है बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी की अमर्यादित भाषा के चलते। जी हाँ, रमेश बिधूड़ी ने जिस तरीके से बहुजन समाज पार्टी से सांसद DanishAli पर हमला बोल दिया और उनके खिलाफ ऐसी भाषा का इस्तेमाल किया जो संसद की गरिमा को तोड़ते हुए नजर आया। ऐसे में देखा जाए तो रमेश बिधूड़ी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की जा रही है। मांग ये तक की जा रही है कि अब उनकी सदस्यता रद्द हो जानी चाहिए। आखिरकार इस पर Lok Sabha अध्यक्ष ओम बिरला जी का क्या कुछ अहम फैसला हो सकता है आने वाले वक्त में। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. दरअसल आपको बता दें कि रमेश बिधूड़ी के इस बयान के बाद उनका जो वीडियो क्लिप सामने आया उसके बाद अब राजनीति में हलचल एक बार फिर से तेज हो चुकी है। सवाल खड़े किए जा चुके हैं कि विपक्षी दल के नेता अगर किसी राजनीतिक और सामाजिक मुद्दों पर अपनी बात रखते हैं तो उन्हें यहां से बर्खास्त कर दिया जाता है, उनकी सांसदी रद्द कर दी जाती है। चाहे आप सांसद हो संजय सिंह, चाहे आप सांसद हो राघव चड्ढा। ऐसे में देखा जाए यहां पर यह उदाहरण भी दिया जा रहा है कि बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ भी कड़े एक्शन तक नहीं लिए गए, तो रमेश बिधूड़ी पर क्या एक्शन लिए जाएंगे? आपको जानकारी दे दें कि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा साफ कर चुके हैं नोटिस जारी करके, कारण बताओ नोटिस उन्होंने जारी कर दिया है और 15 दिनों के अंदर जवाब भी मांगा है। लेकिन दूसरी ही तरफ Lok Sabha अध्यक्ष ने भी एक बड़ी चेतावनी दे दी है भारतीय जनता पार्टी को। आखिरकार उन्होंने क्या कुछ कहा है ये आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले आपको जानकारी दे दें कि बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती क्या कुछ कहती है। दरअसल आपको बता दें कि मायावती ने social media के जरिए अपनी बात रखी। वह कहती हैं कि दिल्ली से भाजपा सांसद द्वारा बीएसपी सांसद श्री DanishAli के खिलाफ सदन में आपत्तिजनक टिप्पणी को हालांकि स्पीकर ने रिकॉर्ड से हटाकर उन्हें चेतावनी भी दे दी है। वह वरिष्ठ मंत्री ने सदन में माफी मांगी, किंतु पार्टी द्वारा उनके विरुद्ध अभी तक समुचित कार्रवाई नहीं करना दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। कांग्रेस ने भी PmModi को घेर लिया है। ऐसे में देखा जाए यहां पर मायावती की पार्टी की तरफ से मांग ये तक की जा रही है कि अब सदस्यता रद्द हो जानी चाहिए। आखिरकार यहां पर कार्यवाही क्यों नहीं हो रही है? तो आपको जानकारी दे दें कि यहां पर जेपी नड्डा ने कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया है, 15 दिनों का वक्त मांगा गया है। अब रमेश बिधूड़ी पर क्या कुछ एक्शन लिया जाएगा ये वक्त के साथ साथ पता चलेगा। लेकिन आपको जानकारी दे दें यहां पर कि सूत्रों के मुताबिक ये कहा गया है कि स्पीकर लोक स्पीकर ओम बिरला ने बीजेपी सांसद को चेतावनी दी है। कहा है कि अगर उन्होंने सदन में इस तरह का व्यवहार दोहराया तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इससे पहले social media साइट से एक्स पर एक पोस्ट किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जानना चाहा कि क्या बीजेपी सांसद की ओर से अपने साथी विधायक के खिलाफ धर्म के आधार पर जिस तरह की आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल किया था उसे चुना, आ, रिपीट उसे सुना है। इस तरह से देखा जाए तो यहाँ पर तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं। मालूम हो कि DanishAli पर जिस तरह से उन्होंने बयान दिया, DanishAli ये बात साफ कर चुके हैं। उनका कहना साफ तौर पर है कि मैं इस्तीफा दे दूंगा अगर उन्हें बर्खास्त नहीं किया गया तो। ऐसे में यहाँ पर DanishAli अपनी बात खुलकर रखते हुए नजर आए, यहाँ तक कि वह इमोशनल होते हुए तक देखे गए हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि आखिरकार ओम बिरला जी का इस पर क्या कुछ अहम फैसला होता है। राहुल गांधी जब मोदी सरनेम मानहानि केस में फंसे थे तो राहुल गांधी के खिलाफ जिस तरीके से शिकायत दर्ज कराई गई थी, गुजरात की सेशन कोर्ट में जिस तरीके से फैसला सुनाया गया था सूरत की सेशन कोर्ट की तरफ से, उस वक्त राहुल गांधी की सदस्यता को तुरंत रद्द कर दिया गया था। तो क्या वाकई में ये मामला और भी तूल पकड़ता हुआ नजर आएगा? अगर ये तूल पकड़ता हुआ नजर आता है तो क्या यहाँ पर रमेश बिधूड़ी की सांसदी भी खतरे में पड़ती हुई नजर आएगी? आखिरकार Lok Sabha अध्यक्ष का इस पर क्या कुछ अहम फैसला होगा आने वाले दिनों में, ये देखना भी काफी ज्यादा यहाँ पर अहम माना जाता है। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है? क्या बीजेपी यहाँ पर अपनी ही सांसद की छवि को बचाने की कोशिश करेगी? 2024 काफी नजदीक है, Lok Sabha चुनाव काफी नजदीक है, क्या इस वजह से बीजेपी अपनी छवि पर, अ, यहाँ पर देखा जाए तो पूरी तरीके से बचाने की कोशिश करेगी या फिर नहीं? लेकिन यहाँ पर आखिरकार फैसला क्या कुछ होना चाहिए, आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है? कमेंट सेक्शन में अपनी बात आप खुलकर रख सकते हैं। जाते जाते आपको बता दें कि राहुल गांधी इस मामले पर चुप्पी साधे हुए नजर आए। उनका कहना रहा ये संसदीय मामला है और स्पीकर की जिम्मेदारी बनती है और वही इस पर फैसला ले सकते हैं। देखते हैं कि आने वाले वक्त में रमेश बिधूड़ी की मुश्किलें बढ़ती हैं या फिर कम होती हैं, ये वक्त के साथ साथ ही जानेंगे। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।